दोस्तों, झारखंड के अलग होने के बाद Bihar के बारे में कहा जाता था कि अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बालू बच गया है। अब Bihar का क्या होगा, Bihar का तो कुछ हो ही नहीं सकता। लेकिन अब ऐसा नहीं है। वक्त बदला और वक्त के साथ राज्य में बहुत बड़े पैमाने पर उद्योग भी लगने लगे। दूसरे राज्यों से बड़े उद्योगपति यहाँ आ रहे हैं। Muzaffarpur के बेला औद्योगिक क्षेत्र टेक्सटाइल हब की ओर तेजी से आगे बढ़ रहा है। एक ओर जहाँ दूसरे राज्यों की बड़ी कंपनियाँ लगातार यूनिट लगाने के लिए औद्योगिक क्षेत्र का भ्रमण कर रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर पहले से संचालित टेक्सटाइल कंपनी जगह विस्तार के लिए प्रस्ताव आगे बढ़ा रही हैं। Muzaffarpur औद्योगिक क्षेत्र सूबे में मॉडल के रूप में सामने आया है। यही वजह है कि पटना में भी बाहर से आने वाले निवेशकों को Muzaffarpur में बैग और टेक्सटाइल क्लस्टर का भ्रमण कराया जाता है। आपको बताएँ कि Bihar में Muzaffarpur टेक्सटाइल और बैग के लिए सबसे बड़ा हब बन चुका है। वहीं बियाडा के सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार लुधियाना की एक ब्रांडेड टेक्सटाइल कंपनी यहाँ उद्योग स्थापित करने के लिए पटना से लेकर Muzaffarpur के पदाधिकारियों से संपर्क किया है। जानकारी के अनुसार कंपनी की एक टीम बीते दिनों बियाडा औद्योगिक क्षेत्र का जायजा भी ली है। यह कंपनी महिला और पुरुष दोनों तरह के परिधान को तैयार करती है। कंपनी के अधिकारियों ने इस मामले में जल्द ही सफल परिणाम आने की उम्मीद जताई है। वहीं गुजरात की भी एक टेक्सटाइल कंपनी के साथ बियाडा की सारी कागजी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। यह कंपनी बड़ा प्रोजेक्ट लगाने जा रही है। यूनिट लगाने के लिए बियाडा की ओर से कंपनी को 25 एकड़ भूमि आवंटित की जा रही है। इससे रोजगार की संभावनाएं भी Bihar में तेजी से बढ़ रही हैं। कंपनी के एक अधिकारी ने बताया है कि Bihar में निवेश का माहौल बना है, यहाँ कुशल मजदूर की उपलब्धता काफ़ी है और बाजार भी ठीक है। बियाडा औद्योगिक क्षेत्र में पहले से 10 यूनिट ऐसी हैं जो कि टेक्सटाइल यूनिट से जुड़ी हुई हैं और वो पहले से ही संचालित है। इसमें एक महिला परिधान बनाने वाली कंपनी के उत्पादन का ग्राफ काफ़ी बेहतर ढंग से आगे बढ़ रहा है। मतलब Bihar में भी अब टेक्सटाइल का वो दौर आने वाला है जिसकी ज़रूरत काफ़ी लंबे समय से बिहारियों को थी, क्योंकि Bihar में बहुत लंबे समय से बेरोजगारों का एक लंबा दौर था जो कि Bihar से पलायन करने को मजबूर थी। लेकिन अब Bihar में ही टेक्सटाइल और बैग जैसे कई सारी ऐसी कंपनियां आ रही हैं जो कि Bihar में ही खुद का रोजगार दे रही हैं और Bihar में ही टेक्सटाइल लगाने पर विचार कर रही हैं।